So hello friends, this is Molisha Parmar from Gyanodaya Gyan starting the new chapter, chapter number 3. So today we are going to start chapter number 3, Understanding Quadrilaterals, जिनको हिंदी में हम चतुर्भुज भी कहते हैं। अब चैप्टर स्टार्ट करने से पहले हमको पता होना चाहिए कि इस चैप्टर में क्या है, तो उसके लिए आज हम पार्ट 1 introduction स्टार्ट करेंगे। So our first topic is polygons. A simple closed curve made up of only line segments is called polygon. यानी एक ऐसा सिंपल क्लोज्ड कर्व जो कि सिर्फ किससे बना हो, लाइन सेगमेंट से बना हो, तो उसको हम पॉलीगन कहते हैं। इधर मैंने एक, आ, फिगर बनाया हुआ है जिसको आप क्या कहते हैं, circle. We can say it circle. अब इधर हम ये कह सकते हैं कि ये क्या है, एक क्लोज्ड फिगर है, है ना, क्लोज ही तो फिगर है, लेकिन क्या ये लाइन सेगमेंट से बना हुआ है? नहीं। तो ये हमारा क्या होगा, पॉलीगन नहीं होगा, क्योंकि पॉलीगन के कैरेक्टरिस्टिक ही हैं, यही है कि कोई भी फिगर क्लोज होना चाहिए और लाइन सेगमेंट से बना हुआ होना चाहिए। लाइन सेगमेंट क्या होती हैं, सिंपल स्ट्रेट लाइंस। अब इसमें एक चीज़ ये है कि अगर आप लाइन सेगमेंट से कोई भी, आ, फिगर बनेगा तो वो कैसा फिगर कहलाया जाएगा, कॉर्नर कर्व फिगर कहलाया जाएगा। अब ऐसे तो बनेगा नहीं ना, कर्व तो ये भी है लेकिन ये लाइन सेगमेंट से तो बना नहीं है, तो ये के-, क्या कहलाया जाएगा, कॉर्नर कर्व्स, जिसमें हमारे क्या निकल कर आए, कॉर्नर्स निकल कर आए। अब इधर मैंने कुछ फिगर्स बनाए हुए हैं, आप देख सकते हैं। एक हमारा ये फिगर है, now this was a square and this was a rectangle. तो ये सब क्या है, पॉलीगन्स हैं। पॉलीगन्स क्यों हैं? क्योंकि पॉलीगन्स के जो कैरेक्टरिस्टिक होते हैं वो सब इन तीनों में लागू हो रहे हैं। मीन्स ये सिंपल क्लोज कर्व भी हैं, लाइन सेगमेंट से भी बने हुए हैं और कॉर्नर कर्व्स भी हैं, है ना। ये भी देख सकते हैं आप, क्लोज है, लाइन सेगमेंट से बना है। ये रेक्टेंगल भी क्लोज है और लाइन सेगमेंट से बना हुआ है। अब इधर आप अपना माइंड यूज करके बताइए कि क्या ये जो तीन फिगर मैंने इधर बनाए हुए हैं, क्या ये पॉलीगन्स हैं? तो ये हमारे क्या हैं, नॉट पॉलीगन्स।
अब ये नॉट पॉलीगन्स क्यों है? क्योंकि पहले फिगर को हम समझते हैं। पहला फिगर क्लोज्ड तो है, लेकिन आप इधर देख सकते हैं कि ये जो लाइंस है ना, ये टू लाइंस ये एक दूसरे के एंड से मीट नहीं हो रही हैं। यानी ये क्लोज कब बन रहा है? जब ये दोनों लाइन आपस में इंटरसेक्ट होकर इस फिगर को क्लोज बना रही हैं, यानी ये एंड से मैच नहीं हो रहा है, इसलिए ये हमारा पॉलीगन नहीं है। अब नेक्स्ट, ये तो आप देख ही सकते हैं ये क्या है, हमारा ओपन फिगर है, क्लोज नहीं है। अगर ये लाइन हमारी इससे मैच हो जाती तो ये पॉलीगन बन जाता, लेकिन ये तो ओपन है, क्लोज तो है ही नहीं, तो मीन्स ये भी हमारा पॉलीगन नहीं है। अब आप इधर देखिए, क्या ये क्लोज्ड फिगर है, लेकिन क्या आपको ये सिंपल क्लोज फिगर लग रहा है? नहीं, क्योंकि ये हमारा क्रिटिकल क्लोज फिगर है, राइट। ये हमारा सिंपल क्लोज फिगर नहीं है, इसलिए ये हमारे पॉलीगन्स भी नहीं है। So our next topic is classification of polygons. अब पॉलीगन्स को अलग-अलग डिफरेंट डिफरेंट फिगर्स में क्लासिफाइड किया गया है। अब किस बेसिस पे कि उनके पास कितने नंबर की वर्टेक्स हैं, कितने नंबर की साइड्स हैं, उस बेसिस पर पॉलीगन्स को क्लासिफाइड किया गया है। तो चलिए अब हम देखते हैं कि वो कौन-कौन से फिगर्स हैं जिनको अलग-अलग वर्टेक्स के लिए वर्टेक्स में क्लासिफाइड किया गया है। So our first classification is triangle. अब आप इधर फिगर पे देख सकते हैं कि इसकी कितनी वर्टेक्स हैं। हम काउंट करें तो इसकी थ्री वर्टेक्स हैं। तो यानी थ्री वर्टेक्स के कोई भी फिगर होता है तो उसको हम क्या कहते हैं? ट्रायंगल्स कहते हैं, राइट। अब हम नेक्स्ट फिगर की तरफ चलते हैं। So our next classification is quadrilateral. अगर आप इधर सैंपल फिगर देखें तो इस फिगर में आपको कितनी वर्टेक्स, कितनी साइड्स दिख रही हैं? फोर साइड्स और फोर वर्टेक्स आपको इधर दिख रही हैं। तो मीन्स कोई भी फिगर जिसकी फोर साइड्स और फोर वर्टेक्स हों उसको हम क्वाड्रिलेटर कहते हैं। क्वाड्रिलेटर में आपके रेक्टेंगल और स्क्वायर भी आ जाते हैं। अब हम अपना नेक्स्ट फिगर देखते हैं। तो हमारा नेक्स्ट क्लासिफिकेशन है पेंटागॉन। अब इधर फिगर पे देखिए कि पेंटागॉन की फाइव साइड्स हैं। अगर हम इसे काउंट करें तो there was five sides and five vertex of the pentagon. तो यानी ऐसे फिगर जिनकी फाइव साइड्स और फाइव वर्टेक्स हों वो पेंटागॉन कहलाता है। Now next classification is hexagon. अब इधर आप फिगर में काउंट करें, so one two three four five six, so means it have six sides. तो यानी ऐसी फिगर जिनकी सिक्स साइड्स और सिक्स वर्टेक्स हों उनको हम क्या कहते हैं? हेक्सागॉन कहते हैं।
Now next classification is heptagon. अब इधर हेप्टागॉन में आप फिगर में साइड्स को काउंट करें तो ये कितनी साइड्स होंगी? 7 साइड्स। तो मीन्स सिंपल, अगर किसी भी फिगर में 7 साइड्स और वर्टेक्स हों उसको हम हेप्टागॉन कहते हैं। Now next is octagon. अब ऑक्टागॉन के फिगर में अगर हम काउंट करें सो देयर वाज 8 साइड्स। तो मीन्स कि कोई भी फिगर जिसकी 8 साइड्स और वर्टेक्स हों उसको हम ऑक्टागॉन कहते हैं। So next classification is nonagon. अब नॉनागॉन के फिगर को अगर हम साइड्स इसकी काउंट करें तो देयर वाज 9 साइड्स, राइट। तो जिस भी फिगर की 9 साइड्स और 9 वर्टेक्स हों उसको हम नॉनागॉन कहते हैं। Now last is decagon. अब डेकागॉन की फिगर में आप देख सकते हैं कि इधर छोटी छोटी एट सॉरी छोटी छोटी 10 वर्टेक्स हैं और 10 साइड्स हैं। तो मीन्स जिस भी फिगर की 10 साइड्स और वर्टेक्स हों उनको हम डेकागॉन कहते हैं। So our next topic is diagonal. A diagonal is a line segment connecting two non-consecutive vertex of a polygon. यानी एक लाइन सेगमेंट जो कि दो नॉन कॉन्जिक्यूटिव वर्टेक्स पॉलीगन्स के एक दूसरे के साथ एक दूसरे को कनेक्ट करें तो उसको हम क्या कहते हैं? डायगनल्स कहते हैं। अब ये समझने के लिए आपको पता होना चाहिए कि वर्टेक्स क्या होती हैं, है ना। So vertex is a point where two line segments are joined to form a angle. Means यहाँ पे एक ऐसा पॉइंट जो कि जहाँ पर दो लाइन्स एक दूसरे को कनेक्ट करें ताकि एक एंगल फॉर्म हो जाए, तो उसको हम क्या कहते हैं? वर्टेक्स कहते हैं। तो इधर आप फिगर में देख सकते हैं कि ये हमारा रेक्टेंगल है। अब इसके वर्टेक्स क्या है? ये, जहाँ पर ये दो लाइंस एक दूसरे को मीट कर रही हैं और यहाँ पर एक क्या बन रहा है? एंगल बन रहा है। Similarly this was also a vertex, this was also a vertex and this was also a vertex and these are the angles. अब वर्टेक्स तो हमने समझ लिया कि वर्टेक्स क्या होता है। Now what is consecutive? Consecutive. अब कॉन्जिक्यूटिव क्या होता है? इधर क्या वर्ड आया? कॉन्जिक्यूटिव वर्टेक्स। मीन्स मान लीजिए कोई भी वर्टेक्स है, ये एक पॉइंट ले लिया है, मान लीजिए यही एक वर्टेक्स है। अब इस वर्टेक्स का कॉन्जिक्यूटिव वर्टेक्स मतलब इस वर्टेक्स के सामने वाला जो वर्टेक्स होगा वो इसके कॉन्जिक्यूटिव होगा, इसके सामने वाला ये इसके कॉन्जिक्यूटिव होगा, इसके सामने वाला ये कॉन्जिक्यूटिव होगा। तो यानी तब जाकर ये क्या बन जाएगा? एक फिगर बन जाएगा।
है ना। तो यानी कॉन्जिक्यूटिव वर्टेक्स मतलब उसके जस्ट सामने वाले। लेकिन अब इधर क्या बोला है, नॉन कॉन्जिक्यूटिव वर्टेक्स, यानी डायगनल्स उन्हीं को मैच करेंगे जो कि नॉन कॉन्जिक्यूटिव वर्टेक्स हो, यानी अपोजिट हो या सप्लीमेंट्री हो, कॉन्जिक्यूटिव नहीं होने चाहिए। तो इधर मैं इधर ये हमारा क्या है, रेक्टेंगल। अब इधर आप देख सकते हैं वर्टेक्स, सॉरी डायगनल्स कहाँ से बनेगा, ये वर्टेक्स अपोजिंग वर्टेक्स को मीट करेगा। Now we meet it and ये वाला वर्टेक्स इट इस वर्टेक्स से मीट करेगा। तो ये दोनों क्या हैं, ये दोनों हैं हमारे डायगनल्स, है ना, क्योंकि ये कॉन्जिक्यूटिव वर्टेक्स से मीट नहीं कर रहे हैं। इसका कॉन्जिक्यूटिव वर्टेक्स क्या है, ये ये क्या कर रहे हैं, अपोजिट वर्टेक्स से मीट कर रहे हैं। सिमिलरली अब ये मेरे पास एक पेंटागन शेप है, इसके डायगनल्स हम बनाते हैं तो इस वर्टेक्स से ये वर्टेक्स मीट हो जाएगा, इस वर्टेक्स से ये vertex, now from this to this vertex, this and this. So what are these? These are the diagonals. Okay, so diagonals के कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं कि जो वर्टेक्स होते हैं ना, जो एक ऐसी लाइन सेगमेंट जो कि नॉन कॉन्जिक्यूटिव वर्टेक्स को मीट करें। So this was the diagonals. So our next topic is types of polygons. हमने पहले क्लासिफिकेशन पढ़े थे पॉलीगन्स के, अब हम टाइप्स पढ़ेंगे। So there are 4 types of polygons: convex polygons, concave polygons, regular polygons and irregular polygons. अब कॉन्वेक्स पॉलीगन्स क्या है? ऐसे पॉलीगन्स जिनके कम से कम एक एंगल, अब किसी फिगर में एक एंगल होता है, किसी में 4 एंगल होते हैं, किसी में 3 एंगल्स होते हैं। तो कॉन्वेक्स पॉलीगन का मतलब है किसी भी फिगर का कम से कम एक एंगल किसके, किससे लेस देन हो, 180 से लेस देन हो। यानी मान लीजिए अब ये एक एंगल है, राइट। अब हमको पता है कि रेक्टेंगल का एंगल क्या होता है, 90 डिग्री। ये भी 90 डिग्री है, ये भी 90 डिग्री है और ये भी 90 डिग्री है। तो इधर आप देख सकते हैं कि सारे ही एंगल क्या हो, क्या है 90 डिग्री, मीन्स 180 से क्या है, लेस देन है, है ना। अब ये हमारे पास क्या है, ट्रायंगल है। अब हमको पता है कि इक्विलेटरल ट्रायंगल में जो एंगल होता है वो कितने का होता है, 60 डिग्री।
60 degree and 60 degree. तो यानी एक एंगल हमारा किसके, आ, किससे लेस देन है, 180 डिग्री से। यानी कॉन्वेक्स पॉलीगन्स में सारे ही एंगल क्या होते हैं, 180 डिग्री से लेस देन होते हैं, राइट। अब जैसे कॉन्वेक्स पॉलीगन है वैसे ही उसका अपोजिट क्या होगा, कॉन्केव पॉलीगन। अब कॉन्केव पॉलीगन के ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं। इसमें क्या होता है कि कम से कम एक एंगल, यानी ज़रूरी नहीं है एक ही हो, दो भी एंगल्स हो सकते हैं, लेकिन मिनिमम एंगल क्या होना चाहिए, 1 होना चाहिए। तो मीन्स 1 एंगल 180 या 180 से ग्रेटर देन होना चाहिए। यानी ये जो हमारा फिगर बना है कॉन्केव पॉलीगन का, यहाँ पर ये जो एंगल होगा ना, ये वाला, ये या तो 180 डिग्री होगा, या तो 180 डिग्री के क्या होगा, इक्वल होगा, या 180 डिग्री से ज़्यादा होगा, यानी प्लस 180 डिग्री होगा। अब ऐसे ये जो आप देख सकते हैं ये एक फिगर है, इसका जो ये वाला एंगल होगा ना, यानी ये दोनों, इसका ये वर्टेक्स है, अब ये एक दूसरे को मीट किया है एंगल बनाने के लिए, तो ये जो एंगल होगा ये भी या तो 180 डिग्री के इक्वल होगा या 180 डिग्री से ज़्यादा होगा। तो these are the concave polygons. आप इधर एक चीज़ नोटिस कर सकते हैं कि यहाँ पे ये जो वर्टेक्स है ना, ये वर्टेक्स, ये वर्टेक्स, इनसे क्या है, बाहर की साइड भी हमारा डायगोनल फॉर्म हो रहा है, ये देखिए, यानी एक्सटी-, एक्सटीरियर डायगोनल्स फॉर्म हो रहे हैं। अगर कॉन्वेक्स में देखें तो ऐसी सिचुएशन कॉन-, कॉन्वेक्स में नहीं आती, यानी कॉन्वेक्स पॉलीगन में सिर्फ इंटीरियर डायगोनल्स ही हम फॉर्म कर सकते हैं, लेकिन कॉन्केव में हम एक्सटीरियर, एक्सटीरियर डायगोनल्स भी फॉर्म कर सकते हैं। तो ये एक सबसे बड़ा डिफ्रेंशिएट है इन दोनों में। Now next is regular polygon. अब रेगुलर पॉलीगन का मतलब क्या है कि जिसकी दो या सारी जो एंगल्स हैं वो एक दूसरे के इक्वल हों, और या फिर दो साइड या फिर सारी साइड्स एक दूसरे के इक्वल हों, तो वो क्या कहलाता है, रेगुलर पॉलीगन। अब जैसे ये हमारा क्या है, रेक्टेंगल है। अब रेक्टेंगल की सारी जो, सारे जो एंगल्स होते हैं वो एक दूसरे के इक्वल टू में होते हैं, लेकिन जो साइड्स हैं वो क्या है, पैरेलल साइड्स इक्वल होती हैं, यानी दो साइड्स हमारी इक्वल हैं। So this is the regular polygon. Similarly equilateral triangle में देखें तो इसके तो एंगल्स भी सेम होते हैं और इसके जो साइड्स हैं वो भी एक दूसरे के इक्वल होती हैं। So these are the regular polygons. So next and this is the last type of the polygon, irregular polygon. अब रेगुलर पॉलीगन में हमने क्या पढ़ा था, बिल्कुल उसी के ये अपोजिट है, यानी जिसकी साइड्स एक दू-, जिसके वर्टेक्स जिसकी साइड्स एक दूसरे के इक्वल ना हो वो क्या है, इर्रेगुलर पॉलीगन।
So our next topic is angle sum property. अब प्रीवियस क्लास में हमने कौन से एंगल सम प्रॉपर्टी समझी थी? ट्रायंगल की, है ना। हमको याद है कि प्रीवियसली हमने angle sum property of triangle पढ़ी थी, जो कि क्या होती है? 180 डिग्री। तो इस क्लास में अब हम क्या पढ़ेंगे? Quadrilateral. Quadrilateral means the angle sum property of the quadrilateral, जो क्या होती है? 360 डिग्री। अब हम समझते हैं कि एंगल सम प्रॉपर्टी क्या होती है। सिंपल क्वेश्चन में ही बिल्कुल समझ में आ रहा है एंगल सम प्रॉपर्टी, यानी किसी भी फिगर के सारे एंगल का सम वो क्या कहलाता है? Angle sum property. अब ये क्या है हमारा क्वाड्रिलेटर, हमको पता है, हमने पढ़ा था कि फोर्थ साइड जिसकी होती है वो क्वाड्रिलेटर होता है। अब क्वाड्रिलेटर का एंगल सम प्रॉपर्टी क्या है? 360 डिग्री, यानी अगर हम सारे एंगल्स को प्लस करेंगे तो क्या निकल कर आएगा? 360 डिग्री, है ना। तो चलिए इसको हम एग्जाम्पल से करके देखते हैं। अब इसका क्या होता है? एक एंगल 90 degree, 90 degree, 90 degree and 90 degree, है ना। So if we plus this all angles together, तो ये कितने कितने नाइन्टीज हैं? 4। सो मीन 4 इंटू 90 डिग्री, राइट। हम इसको ऐसे लिख सकते हैं। सो नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स एंड ज़ीरो। तो मीन्स इधर से ये क्लियर हो रहा है कि क्वाड्रिलेटर का एंगल सम कितना होता है? 360 डिग्री। अब एंगल सम प्रॉपर्टी के बेस पे आपको तीन तरीके के क्वेश्चन मिल जाएंगे। पहला इंटीरियर एंगल एक्स, यानी इस फिगर में आप देख सकते हैं कि इसमें इंटीरियर, तीन इंटीरियर एंगल आपको दिए गए हैं, 70, 90, 60 और एक एंगल एक्स दिया गया है, जिसको एंगल सम प्रॉपर्टी के हिसाब से एक्स की वैल्यू निकालनी पड़ेगी। अब नेक्स्ट नंबर ऑफ साइड्स, यानी कोई भी आपको नंबर ऑफ साइड्स, आ, मतलब दे दी जाएगी, एंगल दे दिया जाएगा, फिर उसके बेसिस पे आपको बताना पड़ेगा कि इसकी नंबर ऑफ साइड्स कितनी निकलेगी। अब नेक्स्ट है एक्सटीरियर एंगल। अब इस तरीके से आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एक्सटीरियर एंगल हमको दो दे दिए जाएंगे, आ, मतलब दो या तीन दे दिए जाएंगे, और फिर आपको बताना पड़ेगा कि x की वैल्यू क्या है। तो चलिए हम पहले देखते हैं इंटीरियर एंगल x। अब आ, हम जानते हैं कि sum of Sides of quadrilateral, sorry इधर एंगल आ जाएगा क्योंकि हम एंगल का सम कर रहे हैं। क्वाड्रिलेटर कितना होता है? 360 डिग्री, है ना। तो 70 degree plus 90 degree plus 60 degree plus x equal to 360 degree, है ना। तो इधर क्या हो जाएगा, सम करने पर 360 डिग्री इक्वल टू में आएगा। अब 90 plus 60 15, uh, 150 and 150 plus 70 200 degree, right, plus x equal to 360 degree. तो इधर हमारा क्या आ जाएगा, 220 आ जाएगा, है ना। वन, 150 प्लस 70 220 डिग्री। अब इधर हम x की वैल्यू फाइंड करेंगे तो इधर x equal to 360 degree minus 220 degree. तो अगर हम इसको माइनस करेंगे तो आंसर क्या आएगा, 0, 6 minus 2 4, 3 minus 2 1, so means one, 140 degree. तो यानी x की वैल्यू क्या निकल कर आई, 140 डिग्री। तो इस तरीके के क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे। अब नेक्स्ट कैसे क्वेश्चन मिलेंगे, नंबर ऑफ साइड्स, यानी इसमें हमको नंबर ऑफ साइड्स क्या करनी पड़ेंगी, फाइंड करनी पड़ेगी। अब आपको ऐसे मिल जाएगा कि एक एंगल आपको दे दिया जाएगा, चाहे वो एक्सटीरियर हो चाहे इंटीरियर। मान लीजिए 45 डिग्री आपको दे दिया गया है कि एक एंगल आपका 45 डिग्री है। अब हमको फाइंड करना है कि साइड्स कितनी होती हैं। तो हमको पता है कि सम ऑफ एंगल क्वाड्रिलेटर का कितना होता है, 360 डिग्री, और ईच एंगल क्या है, ईच हमारा एंगल क्या है, 45 डिग्री, राइट। तो अब इसको निकालने के लिए, मतलब साइड निकालने के लिए हम 360 डिग्री अपॉन 45 डिग्री कर सकते हैं। ये हम 9 से कैंसिल कर देंगे, नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव, now nine four ज़ा thirty six, zero, and again we cut it with five, five one ज़ा फाइव, now five eight ज़ा फोर्टी। तो मीन्स हमको मतलब ईच साइड कितनी होगी, 8, है ना, मतलब 8 के इक्वल हर साइड होगी। तो इस तरीके के क्वेश्चन भी आपको मिल जाएंगे जिसमें आपको साइड्स को फाइंड करना पड़ेगा। अब नेक्स्ट कैसे क्वेश्चन मिलेंगे, एक्सटीरियर एंगल एक्स।
अब जैसे कि हमने पहले कहा था, ये देखिए एक्सटीरियर हमको एंगल दिए गए हैं और ये हमारा क्या है, एक्स, यानी हमको बाहर की वैल्यू निकालनी है। तो इसमें भी हमको एंगल सम प्रॉपर्टी के बेस पर एक्सटीरियर एंगल निकालना पड़ता है। तो हमको पता है कि sum of angle, sum of angle कितना है, 360 डिग्री। अब चाहे एक्सटीरियर हो चाहे इंटीरियर, जो सम एंगल का रहेगा वो 360 ही रहेगा, तो इसमें कंफ्यूजन नहीं होना है, चाहे इंटीरियर हो चाहे एक्सटीरियर, हमेशा सम 360 डिग्री ही रहेगा। Now 125 degree plus 125 degree plus x equal to what, 360 degree, right. So 5 plus 5 10, 1 carry, 2 plus 2 4, 5 and 2. So 250 degree plus x equal to 360 degree. अब हम x की वैल्यू को फाइंड करेंगे। So 360 degree minus 250 degree, so x equal to 0 0, 6 minus 5 1, 3 minus 2 1. तो मीन्स x की वैल्यू हमको क्या मिली, 110 डिग्री। तो यानी जो x होगा ना इधर, वो कितना होगा, 110 डिग्री। तो इस तरीके के आपको एंगल सम प्रॉपर्टी के बेस पर तीन क्वेश्चन exercise 3.1 और exercise 3.2 में मिल जाएंगे। Okay, so this was the part 1 of the introduction of chapter 3. Thank you and have a nice day.